नमस्कार दोस्तों अगर आप एक नया YouTube वीडियो कॉंटेंट क्रेटर हो तो जुरूर इस वीडियो को सुरूशन तक आप लोग को देखना चाहिए क्योंकि इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा तो ऐसा सिच्वेशन पर आपका वीडियो खराब होगा तो आपको आपका जो इंट्रेशन खराब होने की चांसे रहता है तो आपको आपका फॉन को यूज करके आपको कैसे एक अच्छा खासा ओडियो प्रोफेशनल आप लोग को बताऊंगा और जिस अप्लिकेसन के जरुद नहीं है तो सुरूशन तक इस वीडियो को देखते रहेगा मैं सारा स्टेप्स आप लोग को दिखाऊंगा और वीडियो अच्छा लगाता ज़रूर इस वीडियो को एक लाइक कर दीजेगा चैनल पर नहीं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क इस चैनल पर आप लोग को लगातार मिलता रहेगा तो चलिए एक एक करके आप लोग को सारा स्टेप्स आप लोग को दिखाते हैं तो प्रोफेशनल वीडियो रिकॉड करने के लिए आप लोग को फस्ट एक काम करना है आप लोग को एक एप्लिकेशन जिसका नाम है डॉल भी on इस application को आप लोग को first आप लोग को install कर लेना है आपका mobile पर और install करने के बाद अगर आपके पस microphone है कोई भी normal सा 100 200 या 300 का कोई भी microphone है कोई भी headphone है तो उसको connect कर सकते हो और अपना pocket में as usual जैसे microphone जैसा color mic होता है उस तरीके से आप लोग यूज कर सकते हो और अगर आपके पास कोई भी microphone नहीं है तो आप normally phone को आपना recording mode इस application को on कर लीजिए और उसके बाद आप लोग के काम कर सकते हो आप इसको as the recorder use कर सकते हो और record mode on करने के बाद आप अगर आपके पास कोई microphone नहीं है तो आपना pocket में रख लीजिए आपका chest pocket में रख लीजिए आपका audio record होता ज बीजिए तो first of all आप इस application को ओपें कर लीजिए रौफन करने के बाद यहाँ पर देखे først of all अपर option है इसको on कर लीजिए तो नीचे की तरब जाओगे settings option पर और settings option पर जाने के बाद आप लोगो थोड़ा नीचे आना होगा नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए lossless audio इसको आप लोग को on कर लेना है नॉर्मिल ओफ रहे था है इसको on कर लेना है on करने से क्या होता है कि आप जो भी audio record करोगे original format में यहाँ पर रहेगा कोई loss नहीं होगा तो अच्छा सुनने में अच्छा लगता है उसके बाद आप लोग को क्या करना होगा पीछे जाना है और record इस option को आप लोग को record देखे middle वाला जो option इस पर आप लोग को tap करना है और आप लोग इसको record कर सकते हो like मैं अभी कुछ बोल रहा हूँ तो दूसरा phone से record कर रहा हूँ अवाज होता है तो capture हो जाएगा तो होने के बाद आप लोग यहां पे देखिए यहां पर जो यहां पर stop एक option है इस पर आप लोग को जाना होगा तो stop option पर stop कर दीजिए उसके बाद आप लोग यहां पर कुछ limit I think है नहीं 10-15 मिनिट तो आराम से करी सकते हूँ उसके बाद देखिए यहां पर left की तरफ एक के यहां पर music sign इस पर जाना होगा तो यहां पर जाने के बाद आप लोगो एकदम उपर की तरफ आप लोगो दिख जाएगा जिसको आप last record किये हो तो इसको हम play करके आप लोगो दिखाते हैं सुनाते हैं कि किस तरीके से सुनने में audio quality यहां पर है तो देखिए आप लोगो बेटर कर सकते हैं चलिए सारा steps दिखाते हैं तो first of all देखिए left corner नीचे left corner पर आप लोग एक tool option दिख जाएगा tool option पर आप लोगो जाना होगा और यहां पर देखिए first style है style option पर जाने के बाद आप लोग according to your choice आपको voice को आप लोग का variation करा सकते हैं यहां पर lyrics, deeps, thumbs और natural according to तो आप लोग according to your choice आप लोग कर सकते हो सब अच्छा च्ब format है यहां पर उसके बाद suppose इतो standard वाल आप सुने हो तो यहां पर कुछ amplified वाला इसको सुना के दिखाते है आप लोग को फिर इसको play करते है तो आप लोग यहां पर clearly सुन सकते हो कि यहां पर थोड़ा better हुआ है तो इस तरीके साब लोग balance कर सकते हो तो suppose आपका जब आप audio का record कर रहे हो तो situation पर अगर आपका कुछ noise background कुछ noise आ रहा है तो उस situation पर आप लोग क्या करोगा यहां पर देखे gentle और strong दोनों option यहां पर है तो इसको 5 पर रखना है generally तो आप चाहो तो 6 पर भी रख सकते हो अगर 5 पर भी तोड़ा noise रहता है तो 6 से या साथ पर भी आप लोग जा सकते हो तो इसको अगर जतना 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 बढ़ा होगा audio का quality उतना खराब होगा तो देखे नेक्स्ट हम लोग दिखाती है पर tone यहां पर है tone पर जा सकते हो और यहां पर मीड्स है बैस और ट्रिवर सारा कुछ है according to your choice आप लोग यहां पर कम boost दे सकते हो volume को तो थोड़ा कर सकते हो तो मैं मेरे को अभी चाहिए नहीं तो इसी middle पर है नहीं तो आप लोग यहां पर 0510 ऐसा कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं आराम से आप लोग यहां से सारा audio एकदम professionally आप लोग launch कर सकते हो तो next हम लोग दिखाते है और भी कुछ है यहां पर trim बला एक option है देखिए तो आपका audio पर कुछ unwanted parts को आप लोग dream कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है तो दोस्तों यह था यही था और कुछ है नहीं यहां पर तो दोस्तों यह था चोटा सा वीडियो अगर आपके पास को professional microphone नहीं है या कुछ भी नहीं है अगर आप initial है अगर आप लोग कोई audio record करेंगे तो आपको 100 गुना वहतर आप लोग को audio निकाल के देगा तो और यहां पर noise reduction style बगरा volume boost tone change बगरा सब कुछ कर सकते हो तो बहुत यह बढ़िया quality का यहां पर एक application है तो I think यह वीडियो आप लोग के लिए helpful था तो ज़रूर इस चैनल को subscribe कर कर दीजेगा कि YouTube and technology related videos इस चैनल पर आप लोग को लगातर मिलता रहेगा और YouTube content creator के पास जो लोग भी नया YouTube channel शुरू किया है उन लोग के पास ज़रूर सेर कर दीजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट विडिए में थैंक्स पो वाचिंग